कोडर्मा चिले की नवल शाही थाना शेत्र में दिल दहला देने वाली घटना घटी है बीते रात लगबग दो बजे एक ही परिवार के पांच लोगों की हत्या कर दी गई आपको बता दे कि हरिजन टोला में रहने वाला गांगो दास ने अपने ही परिवार के पांच लोगों की हत्या कर दी परिजनों ने बताया कि रात में सभी लोग सो रहे थे अचानक गांगो दास ने टांगी से मार कर सभी पांच लोगों की हत्या कर दी मृतकों में गर्ववती 30 वर्षिय शीला देवी, 2 वर्षिय शिफ्कुमार, 50 वर्षिय शांती देवी, 5 वर्षिय राधिका कुमारी और 8 वर्षिय निकिता शामिल है इन सभी की मौत मौके पर ही हो गई जबकि 6 वर्षिय चांदनी गंभी रूप से घायल है उसे बहतर इलाज के लिए रिम्स राची रफर कर दिया गया है वहीं पुलिस ने मुख्य रोपी गांगोदास को गिरफतार कर लिया है और पूरे मामले की राच पड़ताल में जड़ गई है सब्रंग समाचार के लिए कोडर्मा से कुमार रमेशम की रिपोर्ट